हेलो एवरुबन तो आज हम सहजिंदी रचना इस पाठ्य पुस्तक का लेसन नमबर 20 अपठीत गद्याउश इस पाठ की पड़ाई करने वाले हैं याने अन्सिन पैसेजिस तो सबी बच्चों ने सहजिंदी रचना इस पाठ्य पुस्तक का लेसन नमबर 20 निकालना है अपठीत गद्याउश याने लेक का वहाँ आउश जो पहले पड़ान गया हो अपठीत गद्याउश को पढ़ने, समझने तथा उससे सम्मंदित प्रेश्णों के उत्तर देने से यवग्यतागा विकास होता है तो देखो पैरिग्राब दिया है उसके नीचे क्वेश्चन दिये है तो हमें उत्तर लिखना है तो पहला क्वेश्चन है इस गद्याउश को पढ़ो और पुछे गए प्रेश्णों के उचीत उत्तर दो यह जो गद्याउश दिया है उसको पढ़ना है और उसके नीचे जो क्वेश्चन दिये है उनके उत्तर लिखना है तो क्या है देखो सदा सत्य बोलना चाहिए सत्य बोलने से रिदय पवित्र होता है तो सदा याने हमेशा हमेशा सत्य बोलना चाहिए और सत्य बोलने से रिदय पवित्र होता है सत्य बोलने के और वी लाब है हम दुसरों के विश्वास पात्र बन जाते है सत्य बोलने से हम दुसरों के विश्वस पात्र बन जाते हैं जूट बोलकर अपराद छिपाने से उसकी पोल खुलने का भय बना रहता है तो बच्चो जूट बोलकर जो गंती होती है वो गंती छिपाने से उसकी पोल खुलने का हमें डर बना रहता है एक जूट को छिपाने के लिए आनेक जूटी बातों का साहरा लेना पड़ता है यदि हम जूट बोलेंगे तो हमारा कोई विश्वास नहीं करेगा इसलिए हमें इस बात का विशिश द्यान रखना चाहिए कि हम कभी जूट न बोले तो बच्चों हमने विशिश ध्यान रखना चाहिए कि हम कभी भी जूट नहीं बोलेंगे तो देखो नीचे question दिये है उनके उत्तर भी दिये है आपने अच्छे से writing में complete करना है तो पहला question है सदा सत्यव क्यों बोलना चाहिए तो उसका उत्तर है सत्य बोलने से रिदय पवित्र होता है सेकर नमबर है सत्य बोलने से क्या लाव है तो उसका उत्तर है सत्य बोलने से हम दुसरों के विश्वास पात्र बन जाते है नमबर तीन है जूट बोलने से किस बात का भय बना रहता है तो उत्तर है जूट बोल कर अपरात चिपाने से उसकी पोल खुनने का भय बना रहता है नमबर चार है जूट बोलने से हमें क्या हानी होती है तो उसका उत्तर है यदि हम जूट बोलेंगे तो हमारा कोई विश्वास नहीं करेगा नमबर पाच है हमें किस बात का विशेश ध्यान रखना चाहिए तो उत्तर है हमें इस बात का विशेश ध्यान रखना चाहिए कि हम कभी जूट न बोले तो इसी तरह यह होत्त क्वेशन अंसर समापतो है नेक्स बेज निकालो सेकंड क्वेशन है निचे लिखे गद्यवश को ध्यान से पड़ो और खुछे गए प्रेश्णों के उत्तर जल हमारे जीवन के लिए बहुत आवशक है जल यानि पानी पानी हमारे जीवन के लिए बहुत आवशक है जल का उपयोग पीने के अतिरिक्त खाना बनाने नहाने कपड़े दोने घर की सपाई करने तथा खेतों में सिंचाई करने आदी के लिए किया जाता है पानी से बिजली भी बनाई जाती है इसके बिना संसर का कोई काम नहीं चल सकता पानी के बिना संसर का कोई भी काम नहीं चल सकता पाउदे, जानवर तथा अन्य कोई भी प्रानी जल के बिना जीवित नहीं रह सकते जल का मुख्य स्रोत वर्षा है पाड़ों पर जमी बर्व के पिगलने से नदिया बनती है नदियों का जल समुद्र में पहुचता है समुद्र के जल से बाप बनती है उससे बादल बनते है बादलों से वर्षा होती है वर्षा ये बारिश वर्षा का जल नदियों वर जिलों में जाता है जल जीवन के लिए बहु मुल्य है, हमें इसे दूशित नहीं करना चाहिए तो इसी तरह यह पैरिरा पे उसके नीचे question answer, question दिये हैं, हमें उत्तर लिखना है पहला question है, जल का मुख्य स्रोत क्या है, तो जल का मुख्य स्रोत वर्षा है, वर्षा इने बारिश Second question है, वर्षा का जल कहा जाता है, तो उसका उत्तर है, वर्षा का जल नदियों वजिलों में जाता है नमबर तीन नदिया कैसे बनती है तो उसका उतर है पाड़ों पर जमी वर्खों के पिगलने से नदिया बनती है नमबर चार जल के कुछ उपयोग लिखो तो उसका उतर है जल का उपयोग पीने के अतिरिक तक खाना बनाने नहाने कपड़े दोने घर की सपाई करने तथा खेतों में सिंचाई करने आधी के लिए किया जाता है तो बच्चो इसी तरफ आपने गूड हैंट रैटिंग में उतर कंप्लेट करना है और एक बार रीड भी करना है धन्यवाद